Hello everyone, welcome back to my channel. स्वागत है आपका एक और इस नए ब्लॉग में। और आज हम बात करने वाले हैं हमारी R15M के बारे में, जिसको हमने जो है S1000RR की ग्राफिक्स दिए हैं। ये ओनली वन इन इंडिया है, मतलब लाइक दूसरी Bikes में हुई है बट R15 में पहली और काफ़ी डिटेलिंग से जो इसमें काम किया गया है। पीछे की साइड में जो वो गाड़ी खड़ी है, मैंने Instagram में एक रील डाला था जो काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आई है। अप्रॉक्स 1.5 मिलियन व्यूज़ जो इसमें क्रॉस हो गए। तो काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे कि इसमें प्राइसिंग वगैरह आपको कितनी लगी है और कैसे क्या Modification कराया हो, कहाँ कहाँ मैंने ग्राफिक्स कैसे बनवाया, सब चीज़ आपको आज इस वीडियो में क्लियर करेंगे। जो लोगों को मॉडिफाई कराना तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो प्लीज़ अगर आप चैनल पर हैं तो चैनल को subscribe कर लो और डिटेल वाले वीडियोज़ मैं लाते रहता हूँ। तो चलिए सबसे पहले एंजॉय कीजिए आपको Cinematic shots.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
अगर आपको Cinematic shots पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को subscribe कर लो। तो चलिए अब आपको डिटेल में बताते हैं कि कैसा क्या Modification हमने करवाए हैं। मेरे पास दो ऑप्शन थे जब मैं इसको पूरा मॉडिफाई कर रहा था, इसमें ग्राफिक्स लगा रहा था। तो पहले या तो मैं पूरा व्हाइट कलर करवा लूँ गाड़ी में, बट उससे होता क्या जो मेरा स्टॉक कलर है कंपनी से जो कलर आता है, इसमें जो सिल्वर कलर कंपनी से आता है वो पूरा खराब हो जाता, तो कोई मतलब नहीं था। मैं ओरिजिनल कलर को नहीं छेड़ना चाहता था। और वो जो स्टिकर है ओरिजिनल वाले R15M के, वो भी इसके नीचे ही है, ये जो ग्राफिक्स बना है इसके नीचे ही लगे हैं। तो अगर आपको कलर से छेड़छाड़ नहीं करना है तो आप ये कर सकते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि पूरा आपको परमानेंट यही लुक देना है तो आप इसमें कलर भी करवा सकते हैं। पहले पूरी व्हाइट करा दीजिएगा गाड़ी को, उसके ऊपर से ग्राफिक्स लग जाएंगे। तो जो लोग ये बाइक को ओन करते हैं, जो लोग इस बाइक के बारे में जानते हैं, तो इसमें जो है पूरा सिल्वर कलर आता था। यहाँ पे जो है ये वाला जो पैनल रहता था ये ब्लैक रहता था, जिसको मैंने व्हाइट कराया था पहले। ये बाइक जो है पहले पूरी खोली गई थी, उसके बाद इसमें काम चालू हुआ। अगर आप किसी Wrapping की शॉप में जाते हैं और वो बोलते हैं कि ठीक है हम आपकी गाड़ी रैप कर देंगे, कम पैसे लेंगे, और लाइक मतलब ये पैनल लगे लगाए में ही अगर वो रैप करते हैं तो उसमें फिर आप बिल्कुल मत कराइएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इशू आ सकता है। जब तक ये पूरे पैनल खुलते नहीं है उसके बाद उसमें रैप होता नहीं है, तब तक आप बिल्कुल मत कराइए। तो आप शॉप वाले को बोल दीजिएगा कि पहले पूरे पैनल निकाल लें, उसके बाद ही वो रैप करें। सबसे पहले फ्रंट से बात करें तो फ्रंट का आप लुक देख सकते हो गाइस, पूरा गाड़ी का जो लुक है वो फ्रंट से ही आता है। इसमें जो है डबल बबल वाइजर जो है वो पहले से लगा था और मैंने ये मिरर टेन आर वाले लगवाया था। इसको भी मैंने यहाँ से ब्लैक कराया हूँ जिसमें लुक जो है वो काफी अच्छा आ रहा है सामने से।
और यहाँ जो है मैंने ब्लैक कलर की ऐसी एक स्ट्रिप बस लगाया हूँ जिससे कि है लुक है वो जो S1000rr वाला जो लुक है एक्चुअल लुक है वो आ जाए। नहीं तो ये जो है मेरा इसमें जो वाइजर था वो यहाँ तक था, S1000RR में पूरा नीचे तक आता है। तो ये पूरा मैंने ऐसे मैच हो जाए सिर्फ उसके लिए मैं यहाँ पे जो है ग्लॉस ब्लैक में मैंने यहाँ पे एक पट्टी बस लगवाया हूँ ऐसे बनवा के। ये वाले जो ग्राफिक्स है वो कंप्यूटर से बनाए गए हैं, सामने के जो प्रॉपर S1000RR का लुक देते हैं और आर आर का लोगो भी हमने ऑनलाइन निकाले थे। ये तो पूरा डिजाइन किया गया है। ये वाला जो साइड वाला है क्योंकि S1000RR का पैनल अलग है और इसका अलग है, तो इसलिए जो है हमने इसको पूरा हाथ से डिजाइन किया है। मतलब पहले स्ट्रिप बनाए ऐसी, फिर उसके बाद जो है रेडियम लगा के यहाँ पे पूरा ऐसे डिजाइन बनाई गई है। ये उससे काफ़ी अलग है नो डाउट, बट जितना हो सकता था उतना मैच करने की कोशिश जो है वो किए हैं। तो सामने की साइड में जो है इतना कुछ Modification करें, पहले इस पैनल को वाइट किया गया है पूरा, उसके बाद जो है यहाँ पे ऊपर में दो साइड में आप देख सकते हो। और जो S1000RR में एक चीज़ जो आती है, आप कोई सी भी शॉप से कराएंगे तो होता क्या है कि कई बार जैसे वो रेड ऊपर लगा रहा है तो वो यहाँ पे भी रेड लगा लेगा, बट जो ओरिजिनल बाइक है उससे हमने एकदम मतलब कोशिश करें कि प्रॉपर मैच हो जाए। जैसे यहाँ पे जो रेड है यहाँ पे हमने वही चीज़ ब्लू में करें और यही वाला रेड कलर जो है वो पीछे की तरफ ले गए हैं, आप ये देख सकते हैं यहाँ पे। तो थोड़ा डिफरेंस है दोनों साइड में, आप ये भी देख सकते हो। इस साइड पे जो है ये बड़ा वाला स्टिकर सामने की साइड में रेड है और इस साइड में जो है वो ब्लू है। सामने की जो नंबर प्लेट है वो पहले यहाँ लगी थी हमारी, बट उससे जो लुक है हमारा वो गाड़ी का खराब हो रहा था, तो इसलिए हमने जो नंबर प्लेट है उसको ऐसे सामने बनवा दिया है यहाँ पे। तो इस टाइप का कुछ लुक आ गया है, उससे काफी अच्छा लग रहा है देखने में भी। सामने के जो अलॉय हैं, सबसे पहले मैं अलॉय का भी आपको बता दूं, अलॉय जो है मैंने पूरे ब्लैक कराया हूँ, पेंटेड है ये अलॉय। ये पहले आते थे लाइक ब्लू कलर के आते थे, जो R15 में आता था कलर वो कलर के आते थे। सबसे पहला काम जो इसमें हुआ है वो ब्लैक करवाया उसको, पहले ये ब्लू रहते थे। ये जो है हमको गोल्डन ही अच्छा लग रहा था तो हमने इसको गोल्डन ही रहने दिया। पहले मैं सोचा था इसको ब्लैक करा दूं, पर ये गोल्डन में ही जो लुक है वो और अच्छा आ रहा है। सामने के अलावा में कुछ इतना कुछ Modification हमने किया। और साइड की अगर हम बात करें तो साइड में जो ये ग्राफिक्स है पूरे हाथ से बनाई गई है। आर आर का स्टिकर जो है वो ऑनलाइन निकाला गया था, बट आप देख सकते हो ये जो ग्रे कलर में लग रहा है तो काफी अच्छा दिख रहा है। पहले मैं यहाँ पे जो लोग कमेंट करते कि भाई R15M लिखवा देते, तो मैं R15M लिखवा रहा था, बट वो काफी ज्यादा अजीब लग रहा था। पहले सबसे पहले वही लिखे थे, बट जब वो अजीब लगना चालू हुआ तो इसलिए हमने फिर उसको हटा के आर आर लिखवाया। यहाँ पे साइड का जो पैनल है ये नीचे वाला जो कि आता था सिल्वर में, इसको हमने कर दिया है मैट में ब्लैक। आप देख सकते हो इस टाइप का कुछ लुक आ रहा है और ये खाली लग रहा था काफी ज्यादा, तो मैंने यहाँ पे नीचे रेस प्रो लिखवा दिया हूँ। आप कुछ भी लिखवा सकते हैं, काफी अच्छा लगेगा देखने में। अभी तो मैं सिर्फ ग्राफिक्स के बारे में बता रहा हूँ, एक और डिटेल वीडियो में बताऊंगा जिसमें पूरा जितना भी Modification मैंने लगाया हूँ उसमें अप्रॉक्स कितना खर्चा हुआ है और क्या क्या लगा है। एग्जॉस्ट भी जो है आफ्टर मार्केट लगा है, ये आर नाइन एग्जॉस्ट है। ये भी पहले सिल्वर कलर का था बट बाइक के लुक से मैच नहीं हो रहा था तो हमने इसको ब्लैक कर दिया है। रैप है ये भी ऊपर से, पर काफी अच्छी क्वालिटी का रैप है तो ये कुछ नहीं होगा। हाँ गाइस, एक जरूरी बात ये कि रैप में भी काफी सारी क्वालिटीज आती है, तो आप वो चेकआउट सबसे पहले कर लीजिएगा, क्योंकि ये जो है मैंने सबसे अच्छी क्वालिटी का रैप लगाया हूँ। और लाइक इस टाइप का कुछ लुक आ रहा है साइड से। तो हम चलते हैं अब थोड़ा टैंक के पास। टैंक में जो है मैंने एम बैजिंग करवाया हूँ ऐसे, और जी ये जो लोगो है पहले मैं सोचा था बी एम डब्ल्यू का लगाने का, बट फिर मेरे को यामाहा ही ज़्यादा बेस्ट लग रहा था। जैसे ये वाली जो बैजिंग है ये देने से और ये देने से टैंक का काफ़ी अच्छा लुक आ गया। आप देख सकते हैं दूर से कितना अच्छा दिखने में लग रहा है।
और इस साइड के पैनल की अगर हम बात करें तो सेम उस साइड जैसे ही हमने नीचे के साइड में जो है ब्लैक करा के रेस प्रो लिखवा दिए है। और जो लोग बोलते हैं S1000rr, मतलब आर आर का मीनिंग तो पता कर लो यार, जो उल्टे सीधे कमेंट कर रहे हैं भाई आर आर का मतलब होता है रेस रेडी, मतलब रेस रेडी होता है, इसलिए हमने इसमें भी प्रिंट करा दिया, नहीं तो अगर कुछ और मीनिंग होता तो फिर हम उसमें नहीं लिखवाते। सो इस टाइप में जो है पहले रेड कलर जो है वो आगे की तरफ था, बट अब वही रेड कलर को हमने पीछे कर दिया है और जो ब्लू कलर सबसे छोटा था उसको यहाँ पे बड़ा कर दिया है, जैसा कि आता है नॉर्मली बाइक में। और इस टाइप का कुछ लुक आ रहा है। अलॉय ब्लैक करने से ही लुक बढ़ा है। अगर आप सोच रहे हैं ऐसा ग्राफिक्स का काम करा ले और अलॉय वही कलर के रहने दे तो बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। सबसे पहले आपको अलॉय ब्लैक कराना पड़ेगा। और हाँ, एक टिप की बात और मैं दे दूँ, अगर आप सोच रहे हैं कि पहले रेडियम करा लूँ उसके बाद अलॉय का काम कराऊँ तो ऐसा बिल्कुल मत कराइए, क्योंकि अलॉय का काम होने में बाइक को जो है वो नीचे रखा जाता है कि बाइक को ऐसे नीचे रखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा जो स्क्रैचेस है वो आ सकते हैं रैप में। तो सबसे पहले आप अलॉय का काम कराइएगा, उसके बाद ही रैप का काम कराइएगा। पीछे की साइड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी आर आर की बैजिंग दी गई है। हमने ऐसा पूरा ये हाथ से बनाया गया स्टिकर है, ये कोई भी कंप्यूटर कंप्यूटर से सिर्फ जो आगे का स्टिकर है और आर आर के स्टिकर और ये एम के स्टिकर है ये बस निकाले गए हैं। ये सब जो है वो ऐसे हाथ से बनाया गया है। ये काउल जो है वो R15 V3 का जो वर्जन वन काउल आया था वो है सबसे पहला काउल है। ये मैंने मेरे फ्रेंड से परचेज कर लिया था, तो आप देख सकते हैं इसके साथ जो लुक है वो और भी अच्छा आता है गाड़ी का, क्योंकि ये पैनल के साथ ऐसा मैच हो जाता है। तो हमने इसको भी वाइट करा के ये जो है ये पेंट है। हाँ, दो चीज़ और क्लियर कर दूं मैं आपको, ये जो है ये पेंट किया गया है क्योंकि इसमें रैप चढ़ाना पॉसिबल नहीं था, इसमें कर्व काफ़ी ज़्यादा थे। और सामने का जो मडगार्ड है ये पहले सिल्वर कलर का था तो इसको भी पेंट किए हैं, इसमें रैप चढ़ाना पॉसिबल नहीं था क्योंकि इसमें भी काफ़ी सारे कर्व्स हैं, तो अगर हम इसमें रैप करते तो वो रैप निकलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा थे, तो इसलिए हमने इसको सीधा कलर कर दिया और जो कि ग्लॉस में किया है। पहले मैट में करना था बट आप देख सकते हो इस टाइप का कुछ लुक आ रहा है, इसको भी हम आगे चल के मैट में कराएंगे क्योंकि ग्लॉस से इसका लुक जो है वो थोड़ा सा डल हो रहा है। तो टेल का जो हिस्सा है वो कुछ इस टाइप का है। नंबर प्लेट मैंने अभी बनवाया है, ये हमारे चैनल का नाम है और जो जो लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपका भाई ऐसे कंटेंट आपके लिए लाता रहेगा। ये जो नंबर प्लेट है आने वाले टाइम में हम इसको जो है हगर के साथ यहाँ पे नीचे लगाएंगे, क्योंकि आप टायर देख सकते हो ये अपोलो अल्फा एच वन टायर डला है इसमें। ये वाली जो नंबर प्लेट है वो आगे आने वाले टाइम में हम उसको यहाँ पे लगा देंगे, तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा देखने में। ये तो अभी सिर्फ टेम्परेरी मुझे लगाना पड़ा था क्योंकि कुछ ऑप्शन नहीं था लगाने के लिए। पीछे के साइड में जो है हमारा शूट चल रहा है वहाँ पे और एक और निंजा जो है वहाँ पे चल रही है। सो पीछे का जो स्विंग आर्म है उसमें तो कोई चांस ही नहीं था रैप करने का, तो इसको हमको जो है पूरा खुलवा के वाइट करवाना पड़ेगा, तो वो हम बाद में कराएंगे। गाड़ी की जितनी भी स्टॉक चीज़ें थी वो सब मैंने निकाल दिया हूँ, जो इंडिकेटर से लेके नंबर प्लेट से लेके सब चीज़ जो है आफ्टर मार्केट है, पूरी Modified है और आप लोग चेकआउट कर सकते हो। जो पूरा Modification वीडियो जिसमें मिरर्स वगैरह सब चीज़ कवर होंगे वो बहुत जल्द मेरे चैनल पे आने वाला है, तो मैं पूरा एक वीडियो बना दूंगा जिसमें ग्राफिक्स का भी और पूरा जितने एसेसरीज मैंने लगाए हूँ वो सब चीज़ के बारे में आपको बता दूंगा। तो आज फिलहाल हम सिर्फ ग्राफिक्स की बात करते हैं। तो इस टाइप का कुछ है और ये पूरा पैनल खोल के कलर हुआ था। जिन्होंने मेरे पिछले वाली वीडियो देखी होंगे वो लोग समझ गए होंगे कि ये पूरा पैनल खोला था, पूरी गाड़ी खोली थी, इसको होने में लगभग दो दिन का टाइम लगा था। ये अपन को लगता है कि सुबह चालू करो शाम तक हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दो तीन लोग लगे थे इस गाड़ी पे लगातार, क्योंकि बारीकी का काम है। अगर आपको बारीकी से काम कराना है तो मिनिमम दो दिन का टाइम आपको लगेगा ही लगेगा। यहाँ पे जो लीवर गार्ड लगे वो भी कार्बन फाइबर फिनिश में है, तो आप देख सकते हो कितना अच्छा लुक जो इसका आ रहा है और काफी ज्यादा स्टेबल है और काफी ज्यादा ड्यूरेबल है ये, तो आप इसको भी प्रेफर कर सकते हैं अपनी बाइक में। तो इतना कुछ Modification किया हूँ मैंने, अब इससे ज्यादा मॉडिफाई मैं इस बाइक को नहीं करूंगा, सिर्फ वो टेल टाइडी वाला सेक्शन जो है मुझे मॉडिफाई करना है। बाकी ये जो है गाड़ी आप फुल्ली लोडेड है, अब इससे ज़्यादा Modification करेंगे तो लाइक वो थोड़ा काफ़ी अजीब सा लगने लगेगा, तो इतना जो है काफ़ी है। बाइक को अगर आप मॉडिफाई करना चाहते हैं, अगर आपके पास R15v4 है और आप इसको ऐसा पूरा रैप कराना चाहते हैं तो इसकी जो कॉस्टिंग है, सबसे ज़रूरी बात जो है, काफ़ी लोग जो वेट कर रहे थे, इसकी कॉस्टिंग की अगर हम बात कर लेते हैं तो इस बाइक को मॉडिफाई करने की कॉस्टिंग जो है वो आती है अप्रॉक्स सेवन थाउजेंड से एट थाउजेंड रुपीज़ के बीच में Wrapping की। अगर हाई क्वालिटी है तो, नहीं तो ये चार पाँच हज़ार में भी हो जाता है, बट वो थोड़ा लो क्वालिटी होता है तो उसमें वैसा मज़ा नहीं आता है। लोग आपको तीन तीन चार चार हज़ार में भी करके देंगे, बट क्वालिटी में फिर वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा तो वो मज़ा नहीं आएगा गाड़ी में। इसलिए आप प्राइस जो है पहले डिस्कस कर लीजिएगा और कौन सी क्वालिटी का रैप वो लगा रहा है वो सब चेकआउट कर लीजिएगा। तो अगर आप रैप करा रहे हैं तो सात से आठ हज़ार के बीच में आपका रैप जो है वो हो जाएगा। और इसका जो मैंने अलॉय का कलर करवाया हूँ उसकी जो कॉस्टिंग अप्रॉक्स पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये आपको आ जाएगी। मतलब आप ये समझ लो सात आठ नौ, तो नौ हज़ार में जो आपका अलॉय और जो पूरा ग्राफिक्स का काम है अच्छी क्वालिटी वाला वो आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर ये काम आप सस्ते में कराना चाहते हैं, इसे जुगाड़ करा के कराना चाहते हैं, तो ये काम आपका चार पाँच हज़ार में भी हो सकता है। बाकी हम इंडियन से बार्गेनिंग में हमको कोई हरा नहीं सकता है, तो आप फिर आप देख लीजिएगा, जब Modification का काम हो जाए तो बार्गेन कर लीजिएगा। एक बार आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको इस बाइक का लुक कैसा लगा है। और कुछ लोग नेगेटिव कॉमेंट्स करते हैं तो ठीक है, मैं वैसे भी इग्नोर करता हूँ नेगेटिव कॉमेंट्स में ध्यान ही नहीं देता हूँ। और लोग बोलते हैं कि भाई इसमें पावर में अपग्रेड कर लेना था आपको, ये कर लेना था, वो कर लेना था। पावर के लिए मेरे पास ऑलरेडी Superbike है, तो मुझे पावर के लिए उस, वो बेस्ट है, उससे अच्छा कुछ नहीं है मेरे पास। सिटी राइड के लिए लिया हूँ। और एक्चुअली में हुआ क्या था, ये बाइक मैंने लिया था डेढ़ साल पहले, एक डेढ़ साल हो जो हो चुका है इस बाइक को लेके। और मैं सोचा था कुछ थोड़ा बहुत क्रिएटिविटी की जाए, तो लोग जो बोल रहे हैं वन फिफ्टी आर आर ऐसा वैसा, तो ठीक है, लोगों का काम है बोलना, हम अब चीज़ को इग्नोर करते हैं। जिन लोगों को पसंद आई हो बाइक और जो लोग मेहनत को समझते हैं तो उनको थैंक यू सो मच, दिल से थैंक यू बोलता हूँ। काफ़ी अच्छा लगा आप लोगों का इतना अच्छा सपोर्ट देख के। पीछे की साइड जो है अभी हमारा शूट चल रहा है बाइक का, तो इस बाइक के साथ शूट कराते हैं। रील्स वगैरह और शॉर्ट्स वगैरह आपको मेरे चैनल और मेरे Instagram में देखने को मिल जाएगी। तो इस वीडियो को करते हैं यही एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
And her gold is not in her. She's a.